So one of the most volatile expiry of this month और ईयर, और बहुत लोगों के ट्रेडिंग करियर का ये बहुत वॉलेटाइल एक्सपायरी होगा शायद। तो जो लोग स्पेशली जो लोग 2020 या 2021 के बाद ट्रेडिंग जर्नी स्टार्ट किए हैं तो उन लोगों के लिए ये बहुत ही volatile market. अगर आप अभी मेरे सामने चार्ट खुला हुआ है, यहाँ पे अगर आप देखो तो यहाँ पे बाइंग हुआ है, फिर सेलिंग हुआ है एंड फिर सडन में एक बाइंग आया है। तो ऐसे सिचुएशंस में either you are a buyer, either you are a seller, you will get slaughtered. ऐसे सिचुएशंस में आप अगर विदाउट एसएल काम कर रहे हो ना तो आपको कोई नहीं बचा सकता। तो ये वीडियो बनाने का मेरा मेन मोटो यही है कि जो नए ट्रेडर्स हैं, स्पेशली जो ट्रेडिंग करनी जर्नी स्टार्ट कर रहे हैं या अभी कुछ दिनों से ट्रेड कर रहे हैं, एक साल, डेढ़ साल या दो साल ट्रेड करते हुए हुआ है, तो इस टाइप के market आपके लिए कंप्लीटली न्यू होगा। तो ऐसे सिचुएशंस आपको किस तरीके से हैंडल करना चाहिए या ऐसे सिचुएशंस में क्या करना चाहिए, आपका माइंडसेट क्या होना चाहिए, वो मैं बताने वाला हूं। तो अगर आप bank nifty या निफ्टी का दोनों को देख दिखा देता हूं मैं, ठीक है। तो आपको यहाँ पे पहले मेरा पोजीशंस दिख रहा होगा। मैंने स्पेशली जो लोग मुझे जानते हैं वो मैं जो अपनी पोजीशंस जो करता हूं वो मैं करता हूं ऑप्शन सेलिंग में, ठीक है। तो ऑप्शन सेलिंग में वीकली में करता हूं, वीकली मेरा जो होल्डिंग्स रहता है वो टिल एक्सपायरी तक मैं बुक कर लेता हूं ऑन द मॉर्निंग ही, क्योंकि सारी डिके हो जाती है उस टाइम तक। एंड स्पेशली अब अगर आपको यहाँ पे एक मेरा वीडियो दिख रहा होगा, मैंने दूसरे अकाउंट में किया था, वो ऑप्शन बाइंग के लिए मैं रखा हूं। कभी-कभी अगर मूड कर गया, Volatility मिल जाती है तो ऑप्शन बाइंग कर लेते हैं अपन। तो वहां पे आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। तो अब हम लोग बात करते हैं कि ऐसे सिचुएशंस में क्या हुआ था, कहां पे क्या करना चाहिए था, तो सारी चीजें एनालिसिस हम लोग कर लेते हैं। ऐसा नहीं कि आफ्टर market कर रहे हैं तो मे बी आपको लगेगा कि यार ये तो आफ्टर market कोई भी कर सकता है, बट इसके पीछे का मैं लॉजिक भी बताऊंगा आपको। तो लॉजिक आप यहाँ पे क्लियरली आपको दिख रहा होगा। चलिए निफ्टी की मैं बात कर लेता हूं। एक क्लियरली यहाँ पे आपको दिख रहा है कि यहाँ पे गैप था, एक ये पॉइंट है, इसको अगर मैं यहाँ पे दिखाऊं तो ये एक पॉइंट है, ये एक पॉइंट है, एंड यहाँ पे आपको क्लियरली इस पॉइंट पे आपको गैप दिख रहा होगा। क्लियर है? तो जैसे ही गैप फिल किया यहां से ऊपर गया, तो यहां से इतना जो वॉलेटाइल मूव है ना वो एक्सपेक्टेड नहीं होता है। ये जो वॉलेटाइल मूव है इसके लिए आप कभी रेडी नहीं हो सकते हो। ये आपको मैक्स टू मैक्स 10 से 5% टाइम ही आपको देखने को मिलेगा आपके लाइक एक साल में, छह महीने में, ऐसे मतलब 5 से 10% ही टाइम आपको देखने को मिलेगा ऐसा मूव, ये जो वॉलेटाइल मूव है। तो ऐसे सिचुएशंस में क्या है, अगर आप एक्सपायरी कर रहे हो, स्पेशली ऑन एक्सपायरी कर रहे हो, तो पहला थंब रूल लिख लो, रट लो, mug up it, whatever you want to do. SL के बिना आप ट्रेड, ट्रेड अगर कर रहे हो तो you are totally committing suicide. Okay, I am not, I don't want to use that word, but if you are trading without SL, अगर आप एसएल के बिना ट्रेड कर रहे हो तो आपको कोई नहीं बचा सकता, आपके कैपिटल को कोई नहीं बचा सकता। तो विदाउट, अगर आप ऑप्शन बाइंग कर रहे हो, ऑप्शन सेलिंग कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, एक्सपायरी के दिन एसएल हमेशा रखो ही रखो। आप अदर डे, डे डेज नहीं रख रहे हो, मेंटल एसएल रख लो, that's a different thing, but अगर आप एक्सपायरी को ट्रेड कर रहे हो तो आप एसएल का ऑर्डर एक लगा के ही रखो, ठीक है। तो ये फर्स्ट थंब रूल है एक्सपायरी ट्रेड करने का। अब यहाँ पे ऊपर की बात करते हैं, ऊपर में यहाँ पे आपको दिख रहा है क्लियरली, आपको यहाँ पे एक रेजिस्टेंस दिख रहा था, क्लियर है। ये निफ्टी की बात कर रहे हैं, यहाँ पे आपको क्लियरली यहाँ पे एक रेजिस्टेंस दिख रहा है, ठीक है। एंड यहां से जैसे market रिजेक्शन किया, यहां से नीचे आया। तो अगर मान लो यहां पे आप कॉल सेल कर रहे हो, कॉल सेल कर रहे हो यहाँ पे, तो इट्स क्लियर है कि अगर market यहां से ऊपर जाता है, इस लेवल को क्रॉस करता है, यहां पे क्लोजिंग देगा, तो हम कॉल एसएल के साथ अपना बुक कर लेंगे, ठीक है। यहां पे आपने अगर मान लो कि इस लेवल को क्रॉस किया, इस लेवल के बाद आपने पुट सेल किया, पुट सेल किया, ठीक है। तो जैसे ही मान लो कि यहां से रिवर्स करता तो आप एसएल के साथ निकल जाते हैं। एंड यहां पे क्लियरली है कि ऐसे सिचुएशंस में ना एक चीज हमेशा ध्यान रखना, जब भी आप market स्पेशली ऑन एक्सपायरीज, अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूं, जब भी market आपके एक डायरेक्शन में जाए, जैसे इस डायरेक्शन में गया, ऊपर डायरेक्शन में एक फ्लैट ओपनिंग के साथ ऊपर डायरेक्शन गया, एंड फिर वहां से रिवर्सल के चांसेस होते हैं, काफी ज्यादा होते हैं। यहां से रिवर्स करेगा तो इसके बाद ये मत सोचना कि वो यूनी डायरेक्शन में जाएगा, ये बहुत स्ट्रांग जैसा लास्ट एक्सपायरी में हुआ था। तो लास्ट एक्सपायरी की अगर आप ग्राफ देखो तो ये लास्ट एक्सपायरी की ग्राफ है, ठीक है। ऐसा यूनी डायरेक्शन मूव ऐसा एक्सपेक्ट करना बहुत कम चांसेस होते हैं कि एक डायरेक्शन के बाद अगर रिवर्स कर रहा है तो यूनी डायरेक्शन आपको देखने को मिलेगा। वहां पे आपको थोड़ा सा पुल बैक देके अगर हल्का सा ये ऐसे फ्लैट बंद हो सकता है, क्लोजिंग दे सकता है, या हल्का सा पुल बैक देके हल्का सा आपको वन डे के टाइम फ्रेम में इस तरीके का डोजी देखने को मिलेगा। तो इट्स काइंड ऑफ थिंग कि आप कोई भी एक्सपायरी अगर आप कुछ दिनों और टेस्ट करो, अपने ट्रेडिंग को देखोगे तो आपको इस तरीके का पैटर्न दिखेगा। तो ये चीज हमेशा ध्यान में रखना। तो आप जब भी जैसे मान लो कि यहां से जो अगर market गिर रहा था, आपने यहाँ पे कभी कॉल सेल कर रहे थे, इस पॉइंट से इस पॉइंट से आप कॉल सेल कर रहे थे, ठीक है, कॉल सेल कर रहे थे इस पॉइंट पे, तो यहां पे आप क्लियरली स्ट्रिक्ट एसएल के साथ ट्रेड करो, क्योंकि यहां से अगर मान लो market रिवर्स कर सकता है, क्योंकि यूनी डायरेक्शन नहीं जाने वाला, आप स्ट्रांगली कॉल शॉर्ट मत करो, या अगर आप पुट बाइंग कर रहे हो तो स्टॉप लॉस के साथ करो। तो ये मेन चीजें हैं जो आपको बेसिकली, क्योंकि ये जो market है ना, इस टाइप की जो market है वो बहुत ही न्यू है बहुत लोगों के लिए। तो अगर आप 2018 या 2019 में अगर ट्रेड कर रहे होते तो आपको कुछ टाइप इस टाइप के markets तभी भी मिलते थे। तो आपको मे बी आप लोग अगर कुछ लोग होंगे तो आप फेमिलियर होंगे, बट अगर मैक्सिमम लोग, मैं एज्यूम कर रहा हूं कि मैक्सिमम लोग उस चीज से फेमिलियर नहीं है। तो ये पैटर्न हमेशा ध्यान रखो कि एक बार जब ऊपर चला जाएगा वहां से रिवर्सल आ रहा है, या अपोजिट डायरेक्शन नीचे चला गया वहां से रिवर्सल जा रहा है, ऊपर आ रहा है, तो मोस्ट प्रोबेबली है कि वो यूनी डायरेक्शन होने के चांसेस, स्ट्रॉन्ग यूनी डायरेक्शन मतलब आई I mean mean, जैसा लास्ट एक्सपायरी में होता है, स्ट्रॉन्ग यूनी डायरेक्शन होने के चांसेस कम होते हैं। तो इस सब टाइम में ये करना है। एंड हाँ, ये जो मूव है ना, ये मैं दरख्वास्त करना चाहता हूँ, एक humble request to the F I S and D Is, यार ऐसा मत करो यार, मतलब ट्रेडर्स के साथ ऐसा मत करो। इट्स काइंड ऑफ जो टोटली ना उनकी कैपिटल वाइप आउट, वाइप आउट हो जाती है, तो ऐसा नहीं करना चाहिए। मतलब ये मतलब ऐसा है तो फिर तो ट्रेडर्स अभी के टाइम पे आउट ही हो जाएं, F I S D I खुद ही बाइंग सेलिंग कर लो यार, मतलब ऐसा ही है। एंड अगर आप इसको लॉन्ग टर्म में देखोगे, जैसे मान लो कि आप निफ्टी को भी अगर मैं इसको सारे, इसको मैं डिलीट कर देता हूँ, ठीक है, आप इसको लॉन्ग टर्म्स में देख लो, यहाँ पे देखो, अगर इसको आप लॉन्ग टर्म में अगर देखोगे तो यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके का यहाँ पे क्लियरली सपोर्ट है, 15,200 का, 15,000 का एक क्लियरली सपोर्ट दिख रहा है। तो इस लेवल पे क्या होगा ना कि ये स्ट्रांगली मतलब तब टूटेगा थोड़े दिन बाद, इसको मतलब ये कर लो कि थोड़ा रेजिस्टेंस लेके, थोड़ा सा रेंज बाउंड लेके तब जाके टूटता है। तो इसीलिए हर बार इस लेवल पे आके आपको बाइंग देखने को मिल जा रही है। सिमिलरली इन bank nifty भी, bank nifty को अगर वन आवर के टाइम फ्रेम पे मैंने रखा हुआ है, यहाँ पे देखो क्लियरली एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है इस लेवल पे, क्लियरली एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। तो इसको तोड़ना, ये मैंने पहले ही मतलब market बना मतलब ट्रेड कर रहा हूं, तो it's analysis of that thing. तो इसको अगर आप देखो तो यहाँ पे क्लियरली है कि हर बार इस लेवल को अगर तोड़ेगा तो काफी डाउन आ सकता market, क्योंकि उसके बाद इसके पास रेजिस्टेंस ज्यादा स्ट्रांग नहीं है, ठीक है। फिर डायरेक्ट यहाँ पे 1400 पे, 14,000 पे रेजिस्टेंस है निफ्टी का। फिर यहाँ पे अगर आप देखो तो डायरेक्ट फिर उसके बाद आपको 13,500 का रेजिस्टेंस है। तो इस तरीके से रेजिस्टेंस है, काफी डाउन डाउन मतलब लेवल्स पे रेजिस्टेंस है। तो इसको आपको ध्यान में रखना है। तो आई होप मेरा जो मेन मोटो था इस वीडियो को बनाने का वो क्लियर हो गया होगा, आपको समझ में आएगा कि ऐसे सिचुएशंस पे आपको कैसे ट्रेड करना है। तो कुछ थंब रूल्स हमेशा ध्यान रखो। एंड uh, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस में। नेक्स्ट वीडियोस में हम लोग बात करेंगे कि कैसे अगर कोई सिचुएशन ऐसी आती है तो कैसे क्या करना है। अगर ऐसे इन मतलब एबनॉर्मल सिचुएशंस आती हैं तो फॉर न्यू ट्रेडर्स, अगर अभी आप देखोगे फिर नीचे गया, फिर ऊपर गया, फिर काइंड ऑफ यहीं पे बंद करने वाला है market, ठीक है। तो चलिए वीडियो को यहीं पे रैप अप करते हैं। तो make sure you hit the like button and subscribe to this channel, इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है to make more and more videos for you guys. तो till then thank you and happy trading.